लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाईए हमारे साथ जूड़े रहने के लिए न्यूस 29 इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार स्वागत है आपका न्यूस 29 इंडिया में मैं हूँ आपके साथ कवीता पांडे अयोधा से राम लला के करोडों भक्तों के लिए खुशी की खबर आई है राम जन्म भूमी में राम भक्त राम लला के दर्शन बेहद नस्दीक से मन भर कर सकेंगे राम लला को भक्त टेंड की जगा बुलेट प्रूफ सीसर युक्त फाइवर के मंदिर में देखेंगे चैत्र राम नावमी का पहला दिन राम भक्तों के लिए खास होगा राम जन्म भूमी तिर्थ छेत्र ट्रस्ट की दूसरी बैठक 4 अप्रैल को आयोधा में ही आयोजित होगी ट्रस्ट ने राम मंदिर निर्मान की प्रक्रिया सुलू करने से पहले ट्रस्ट का पहला कालेले भी राम का चेहरी मंदिर को चैनित क्या है भारती स्टेट बैंक में राम्लला का खाता भी खोल दिया गया है राम्लला के दर्शन में आयभकतों को दान पात्र में दिये गये दान का 8,000,000 रुपए भी बैंक में जवां कर दिये हैं यह रुपए वीगरती 14 दिन में चड़ावे में आये हैं अभी दान के उन रुपयों को स्विकार नहीं किया जारा है जो दानियों द्वारा मंदिर निर्मान में दिया जाएगा उसके लिए अलग से खाते खोले जाएंगे जो कानूनन रूप से आयकर से मुक्त होंगे राम जन्र भूमी तिर्थ चेटर ट्रस्ट के महामंत्री चंपत्राय त्रस्टी डॉक्टर अनिल मिश्र जिला धिकारी अनु झाने राम ललां परिसवर का जाएजा लिया है हाला कि राम लला के मंदिर निर्मान के तिथी अभी नहीं बताई जा सकती है राम मंदिर निर्मान से पहले कई सारे कारे पूरे करने हैं आयोध्या से मुहम्मद आलम की रिपोर्ट तो आप देखते रहें ये न्यूस 29 इंडिया एक देश सारी प्रदेश आयोध्या से मुहम्मद आलम की रिपोर्ट